है नशा में कुछ भी बोल जाती है फिर मांभी मांगती है कोई बात नहीं दो चार और भी बोले इस तरीके से अच्छी बात है और बोले हो आपको क्या पता दिखाओ कभी यूटूब गूगल में दिखाओ नशा सबको पता है अच्छी बात है सुमीता रानी गईने वहां से ये भी जाएगी देख लेना तुम लिख लो आणिया पर सिजितने सकल देख लो मैं मिठाई बाटूगा कंगना जी को समझ में कुछ नहीं आ रहा है बिजेपी वाले लोग जो बड़े बड़े नेता लोग हैं जैसे मोदी जी हो गया है अमिश्शा हो गया है राजनास सिंग हो गया है ये सब इनको जो है महोडा बनाएं और इनसे आलतु फालतु जो भी आजकल ये बोल रही है इससे पहले भी राहुल गांधी के बाड़े में बोल चुके थी अब ही बताया जा रहा है कि किशान रेपिशिर और रेफ करनने वाले लोग हैं तो ये बताईए ये बोलना उउचित है किशान भाई ऐसे कैसे हो सकते हैं अगर आपको बोल नहीं था तो ये कहते हैं कि हमार लगजे बसक्षाऊ सकते हो अभर बार देख लो दिल्ली देख लो मुंबई देख लो उतराखंड देख लो यूपी देख लो कॉलकटा देख लो हर जगा हुआ बाड़ यह के मुद्दाल बनाईये गा फोकटा बैंगलोड यह यह कहने का मतलब यह ऊचित नहीं है उनके माइन नहीं काम कर रहा है उसको बाड़ बार कह रहे हैं कि उसको बीजेपी वाले उनको मोहरा बनाए हुए है और उनसे जो आलतु-फालतु जो भी बोलवाना है बोलवा रहे हैं सर मोरा है क्या गंगनर अनौट मोरा है क्या नहीं उन्होंने अपने बियान के लिए माफी मांग चुकी है नहीं मांगा उन्होंने तो मैं उनको मूरक कहता मैं उनके निंदा करता उन्होंने बियान के लिए माफी मांगी है अब वो फिलम इंडस्ट्री से राजनीती में आई हर एक की बस की बात नहीं हैं अगर बस की बात होती तो केजरी वाल जेल में नहीं होता राजनिती करना हर एक की बस की बात नहीं होती है सर्थ किसानों को देश की किसानों को इस तरिके से टार्गेट करना कि वो रेपीस्ट हैं अगर ऐसी हलात नहीं होती तो बागती सी मज़ता है पंजाब कहां तक जाएजे फिर दिखिए मैंने आपको क्या बोला उन्होंने अपने ब्यान के लिए बापिस माफी मांगी है अगर वो माफी नहीं मांगती तो मैं सबसे पहले उनकी गोर निंदा गरता उन्होंने मुंबई में क्या किया था ये भी सबको पता है वो माराश्ट्र गॉर्मेंट की उद्धर ठोकरे गॉर्मेंट से बीड़ी भी गई थी उनका घर भी तोड़ा गया तो वो शुरू से ही विद्रोही सभाव की रही है और जो उनके दिल में होता है वो ही मूँ से बोल देती है लेकिन एक राजनीती ऐसी चीज है राजनीती ऐसी जगा है कि यहाँ आपको अपनी जुबान पे कंट्रोल करना बढ़ता है कौन सी बात कैसे कहा कही जाती है यह सलीका हो तो हर बात सुनी जाती है यह राजनीती है और राजनीती में मुद्वे भी ऐसे होते हैं तो अभी उनको टाइम लगेगा जुम्मा जुम्मा चार मीने हुएं, सांसर्थ बने हुएं, ये बहुत बड़ी बात है कि मंडी के लोगों ने उनके ओपर कितना बड़ा कटाक्ष हुआ, आपको ध्यान है, उनको बोला ये मंडी की चीज है, मंडी आद समझते हैं, मंडी की चीज है, ऐसा तक भी ब्यान विपक्ष की तरफ से, कॉंग्रेस की तरफ से आया, तो फिर भी वहां की जनता ने उनको जिताया है, और वो अकेले दम उसने फिलम डुस्ट्री में राज किये, नेप्टो इजम के उपर जो आवाज उन्होंने बुलंद किये, मेरे ख्याल से किसी हिरोईन ने बुलंद नी किये, तो अगर वो फिलम डुस्ट्री में पर्चम फेडा सकती है, और मुझे पता है, उनकी अंदर से नियत साफ है, वो राजनीती में भी अपने शेत्र के लिए अच्छा काम करेंगे, सर क्या करना चाहेंगे, कंगनल ने जो कहा, किसानों के लिए कर, गलत कहा, गलत कहा, जी, क्या करेंगे सर आप, अम दाता है, यह तो आप अच्छी तरह करेंगे, पूरे हिंदास्दन हम में सब में, सबसे बड़ा वो है एक नेता, जो सर्दी में, गर्मियों में, धूपों में मर्ग जल करकर के जो है, अनाज बोता है, सब को भोजन देता, इस तरीके से ठीक नहीं है कहना, वो तो खुद कही चुका है कि मैं पहले नशा करती थी, हैं नशा में कुछ भी बोल जाती है, फिर माफी मांगती है, कोई बात नहीं, दो चार और भी बोले इस तरीके से, अच्छी बात है, और बोले हो, आपको क्या पता है, दिखाओ कभी यूटूब, गूगल में दिखाओ, ये नशा, सब को पता है, सब को बाता है, ऐसे दुनिया जानती है, फिर दुनिया जानती है, उनने कुछ कह दिया, तो आप अभी बढ़क गए, नहीं, सर मेरी बात, किसानों के लिए कात्व मैंने काना, ये बोलती है, वो नशा करती है, और ब्यान दे देती है, ऐसा कब का है, उसने, तुम उसके बारे में बोलने लग रहे हो, तो चार और बोले, अच्छी बात है, सुमीता रानी गईने हुआ से, ये भी जाएगी, देख लेना तुम, लि पर सो सरकार भी किरा देंगे मोदी की, बस नहीं चल रहा, और क्या, घिस बिटके चल लिए जबरेस्ती, दो जार, मेरे को अच्छे लगते हैं, दो जार, दो हजार, एक मिले, दो जार, चोदा से जो मोदी के विरोधी है, मुझे वो बहुत अच्छे लगते हैं, और एक समसे कम विरोधी तो है, एक मिनट, मैं मोदी का, एक मिनट, मैं मोदी का, दस साल, बहुत बड़ा सपोर्टर रहा, अब मैं उसका कारण भी आपको बता देता हूं, क्योंकि जनता मोदी के साथ थी, दोनों बार क्लियर, मैंडेट क्लियर, फैसला जनता ने दिया, मोदी को गड़बंदन की सरकार बनाने की जुरुवत नहीं पड़ी, इस बार मोदी के खिलाफ मैं भी बोल रहा हूं, कि महंगाई और बेरोजगारी मुद्दा है, ये पांच साल आपकी तलवार की धार पे हैं, एक एलन मस्क बियान देता है, मैं 20 लाग कारे इंडिया में इलेक्त तो अगर बेरोजगारी दूर करनी है, महिंगाई हटानी है, आज वो बोल रहे हैं छाती ठोक के हम विश्वु में पांच में नंबर पे आ गए हैं, अरे आप जीडीपी के हिसाब से पांच में नंबर पे आ गए, एक नौमी के हिसाब से हमारा देश का है, चाइना हम से च चार ट्रिलियन डॉलर हैं और चाइना अठारा ट्रिलियन डॉलर है, तो चाइना इतना आगे क्यों बड़ा, क्योंकि चाइना ने अपने यहां इंडस्ट्री खुट्व लगाई और भार से बड़े-बड़े देशों से जो डेवलप कंट्री है, उनसे भी बुलाके अपन या इंडस्ट्री लगाई, तो मोधी को पांस साल यही फोकस करना पड़ेगा, वो MSME यह सब देश की जनता नहीं समझती है, उनको मैनुफेक्ट्रिंग हब इंडिया को बनाना पड़ेगा, आज इंडिया का जो इंडस्ट्रिस्ट है, जो इंडिया का बिजनस्मेन है, वो बेचारा रोता है, बोलता है, मैंने स्वीच गरे की फैक्ट्री बनाई, करोड़ों रुपे लगा दिये, मेरा स्वीच गरे यह और 500 रुपे में मैंने बेचना चालू किया, और उसी की टकर का स्वीच गर 75 रुपे में आरहे है, चाईना से, मैं क्या गरूं, तो यह सब च कीज़े हैं यह सब चीज़े मोधी को पांस साल के अंदर बैलेंस करनी पड़ेगी तब जाके हमारा देश तीसरे नंबर पर आएगा ऐसे नहीं आ जाएगा जो वो कह रहे हम इंडिया को जो जार सकता इस तक तीसरे नंबर में ले आएंगे उसके लिए हम रोते हैं के साथ उसका सोलूशन जुड़ा होता है और सोलूशन की वैल्यू तब है जब प्राब्लम होती है तो हम ही जंता मोधी जी को कह रहे हैं कि इस तरफ ध्यान दीजिए इंडिया को इंडिस्ट्रियल हब बनाईए मैनुफेक्ट्रिंग प्लांट यहां लगवाईए